हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ Chilla. Chilla के लिए मैंने एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है, आधा कटोरी लेंगे बेसन। अब इसमें मिलाएंगे चावल का आटा, एक चम्मच चावल का आटा मिलाएंगे जिससे हमारा Chilla और टेस्टी और कुरकुरा बनेगा। अब इसमें डालेंगे प्याज। प्याज मैं घिस के डाल रही हूँ, आप काट के भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे धनिया पत्ती, हरी मिर्च, आप रेड मिर्च भी यूज कर सकते हैं, मैंने हरी यूज किया है। और हल्दी यूज करेंगे, धनिया और थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा अजवाइन। अब सब डालने के बाद डालेंगे इसमें पानी। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा सा बैटर बनाएंगे। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक लास्ट में। और इसका बैटर कुछ इस तरह होना चाहिए, आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, पतला ही होना चाहिए इसका बैटर। अब लगाएंगे हम तवे पे तेल। तवा मैंने पहले से ही चढ़ा दिया था, ज़्यादा तेल नहीं लगाना है, बहुत आसानी से Chilla बन जाता है ये। अब बैटर को अच्छी तरह से फैला लेंगे। आप छोटा भी बना सकते हैं, बड़ा भी, कुछ कोई भी शेप दे सकते हैं। मैंने ज़्यादा बड़ा बना रही हूँ ना, ज़्यादा छोटा, मीडियम साइज़ बना रही हूँ। अब इसमें तेल लगा देंगे ऊपरी साइड में भी और इसको पलट देंगे। और बहुत ही आसानी से बन जाता है ना, चिपकता है ना कुछ, और बहुत ही टेस्टी लगता है ये Chilla आटे का। और ये Chilla आप मॉर्निंग के ना ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं, इवनिंग में भी खा सकते हैं। हल्का फुल्का और टेस्टी नास्ता है ये। अब दूसरा भी वैसे ही बना लेंगे। और इसको ना मीडियम ना हाई भी, भी बहुत हाई भी नहीं रखिएगा गैस, नहीं तो जल जाएगा। वैसे आप मीडियम रखिएगा, लास्ट में हाई कर सकते हैं। और Chilla बन के हमारा हो गया है रेडी। चलिए सर्व करते हैं। किसको किसको पसंद है ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और Chilla बहुत ही टेस्टी बना है हमारा। और पतला इसको बनाइएगा तो और अच्छा बनेगा, कुछ इस तरह से। और जालीदार बना है। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं। राधे राधे, बाय बाय।